अब तो आप यह कोशिश करो कि इसी जनम में इसी मनुष्य शरीर के रहते रहते हम अपना काम बना लें जिस लक्ष के लिए जिस उद्रेश के लिए हमने मनुष्य शरीर को मांगा था प्रभू ने दया करके मनुष्य शरीर दिया है वो हम अपना काम पूरा कर लें क्योंकि कि दाओं लग गया आपको कि शीर का दाओं लग गया मुन शरीर पाने का और यह आउसर आपको बिलना है तो इस आउसर से इस मुखे से अब आप मच्छू करना 22 गंटा में से दो गंटा समय आप अपनी आत्मा के लिए निकालो कि जिससे यह नर्कों में न जाने पावे 84 में कीडा मकोडा सांपोजर बिच्छो के शरीर में यह शक्कर न लगाने पावे आप तो गंटा समय निकालो कि जिससे आप जन्मने और मरने की पीडा से भच सको क्योंकि प्रेमियों जन्मते वक्त भी देखो बच्छा बहुत तेज रोता है अपनी आवकात से तेज रोता है क्योंकि तकलीप होती है और मर्द समय भी देखो बहुत से लुगों की तो हड़ी हड़ी चटकती है रोते हैं चिलाते हैं जबान सुचली हो जाती है आवास आप नहीं निकलते हैं आँक से आशू गिरते हैं किसी के आशू सूक ही जाते हैं नहीं निकलते हैं लेकिन आखें बदाते हैं उनका शेहरा बताता है कि बड़ी इनको तकलीप हो रही है, जन्मने और मरने की दोड़ों की पीडा थे, आप पच सकते हो और ऐसा कोई काम आप ना करना, कि जिससे जन्मने और मरने की पीडा आपको अब जेलनी पड़े,